ओम हरि ओम ओम सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। ओम जय सिया राम साथियों, नमस्कार। साथियों, मैं आपका साथी, यूट्यूब का साथी जे.k Rai आपको वास्तुशास्त्र पर कुछ नई जानकारी देने जा रहा हूँ। जो साथी हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने कष्ट करें और वीडियो देखने के बाद यदि उनको हमारी बातें अच्छी लगें तो कृपया हमारे वीडियो को भी शेयर लाइक करने कष्ट करें। तो साथियों, आज का जो विषय है बैठक का कमरा और चित्र। साथियों, बहुधा देखा जाता है कि गृह स्वामी अपनी खुशी के लिए, प्रसन्नता के लिए, सुंदर घर लगने के लिए जाने अनजाने में तमाम तरह के चित्र जो अपने बैठक कमरे में लगा लेते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता होता है कि इन चित्रों से क्या हानि और क्या लाभ होता है। साथियों, छोटी-छोटी बातें बड़ा रूप धारण कर लेती हैं, छोटी-छोटी गलतियां लंबे वास्तु दोष का कारण बन जाती हैं और व्यक्ति को ये नहीं समझ में आता है कि हमसे क्या गलती हुई कि हमारा परिवार असंतुष्ट चल रहा है, लोगों में वैमनस्यता हो रही है, लोगों में प्रेम भाव नहीं है और हम भी अनावश्यक दुखी क्यों हो रहे हैं, मन में शांति क्यों नहीं हो रही है। इन तमाम चीज़ों का विश्वोत्तरी दशा के अलावा इसका वास्तुशास्त्र का भी एक विशेष प्रभाव रहता है। तो साथियों, बैठक के कमरे में क्या नहीं लगाना चाहिए इसके विषय में आपको मैं बताने जा रहा हूँ। महाभारत का युद्ध, महाभारत युद्ध में लड़ाई हुई थी, तो यदि आपके घर में लड़ाई का चित्र रहेगा, महाभारत का चित्र रहेगा, तो आपके अंदर लड़ाई झगड़े की प्रवृत्ति बनी रहेगी। इसलिए महाभारत का कोई चित्र न लगावें, कोई जानवर का चित्र न लगावें। बच्चे, कुछ लोग कहते हैं खुशी मतलब अच्छे लगने के लिए अच्छे बच्चों की जो है फोटो लगा देते हैं, जो बच्चा रो रहा है, तो बच्चे जो रोते हैं फोटो में उनका भी चित्र न लगावें। पक्षियों के चित्र भी अपने बैठक के कमरे में न लगावें। और जो सबसे खास बात हो गई साथियों कि बैठक कमरे में स्त्री का चित्र, बैठक के कमरे में स्त्री का चित्र नहीं लगाना चाहिए। किसी भी स्त्री का चित्र बैठक के कमरे में नहीं लगाना चाहिए। अगर आप ऐसा, आपके घर में ऐसा कुछ है तो यह वास्तु दोष का कारण है और आपको उसको अपने घर से, अपने बैठक रूम से पृथक करके रख देना चाहिए। यदि आप देखेंगे, यदि आप लगाएं इन चीज़ों को, तो आप स्वयं महसूस करने के लिए उन चित्रों को जिनका मैंने नाम लिया उनको अपने बैठक कमरे से हटा करके कुछ दिनों तक के लिए आदरपूर्वक किसी स्थान पर उसको बंद करके रख दीजिए, ढक करके अखबार में लपेट दीजिए और कुछ दिनों तक वाच करिए, महीना दो महीना, क्योंकि कोई भी इस सब जो वास्तु के जो समस्याएं होती हैं, कारण होते हैं, तत्काल उपस्थित नहीं होते हैं। यदि आपने कोई चित्र लगाया तो तत्काल उसका लाभ हानि नहीं दिखाई पड़ेगी, उनको एक दो महीना बीतने पर ही उसके दुष्प्रभाव और प्रभाव आपको स्पष्ट दृष्टिगोचर होते हैं। उसी तरह से यदि आपने कोई चित्र लगा रखा है तो उसको हटाने के बाद दो महीना के बाद आप वॉच करेंगे, फिर देखेंगे कि आपकी स्थिति में क्या परिवर्तन हुआ। इस प्रकार साथियों, मैंने आपको बैठक के कमरे में कौन सा चित्र नहीं लगाना चाहिए इसके विषय में एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको दिया। यदि आपको हमारी बातें अच्छी लगी हो, हमारे वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को शेयर लाइक करने कष्ट करें। साथियों, मैं पुनः दोहराना चाहता हूँ इस बात को कि बैठक कमरा हो अथवा घर कोई हो, किस प्रकार के रंग से उसको रंगना चाहिए, कहाँ पर हमें क्या लगाना चाहिए और किस रंग के कौन से चित्र लगाने चाहिए, किस रंग से घर को पुतना चाहिए, इन बातों का बहुत ही प्रभाव पड़ता है। इसलिए यदि आप सोच समझ के यदि आप नहीं काम करेंगे तो एक परेशानी कारण बनेगा। इसलिए किसी वास्तुशास्त्री से, वास्तुविद से कुछ जानकारी प्राप्त करके इस तरह का प्रयोग करने से आपको अच्छा रहेगा। और आप नहीं किसी से परामर्श लेना चाहते हैं तो इस, इससे अच्छा है कि आप कुछ भी ना लगावें, सिर्फ मांगलिक चिन्हों को लगावें जो आपके लिए सूटेबल और अच्छे रहेंगे वास्तु के लिए। तो साथियों, आज बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में नए विषय पर नई बातों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।